गुट इबनिंग प्यारे चात्रों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PBR स्टडी में तो बच्चों आप पढ़ रहे हैं कच्छा 10 के NCRT गडित साम के साथ बच चुका है बहुत से चात्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं कुछ सिकेंड हम उनका नाम बोलेंगे उसके बाद फट से अपके कोश्चन पर आगे बढ़ेंगे ठीक है बच्चों गेमर बिने जी भाई बिने जी आपका कमेंट आ रहा है अवंतिका गुपता दीप एस्टडी काजल याद जो रोहित विसकर्मा सीवानंद आजयपाल और सीवानंद कुमार ये दूसरे हैं ठीक है सैल गौर जोती परजापती और राहुल पुझा सिंग लबली कुमारी सिवम कुमार विसकर्मा ये सब ही जुड़े हुए हैं और भी बहुत से बच्चे जुड़े हैं जो हमारे इस इक्सरसाइज में टोटल आपके कितने कोश्चन है जानते हो बच्चा इसमें कोश्चन नंबर टोटल 16 है ठीक है आज हम अभी दो कोश्चन करवाएंगे 6 और 7 जितना करवाएं उनको इतना अच्छे से पढ़ लो कि परिक्षा में भूले नहीं यह कोश्चन बहुत आसा अभी मैं इसे इंगलीस में भी बोल दूंगा सुन लेना ठीक है बीच में एक संभाव तिर्भूज ABC छोड़ते हुए एक डिजाइन बना है जो कि आपको दिखराना एक सरकल है उसके बीच में तिर्भूज बना है तो कह रहा है कि इस डिजाइन का छेतरफल ग्याद करना ह मतलब जो तिर्भूज है उस तिर्भूज को अगर हटा दिया जाए इधर देखो यह जो ट्राइंगल है इस ट्राइंगल को छोड़ करके हमें यह एरिया फाइंड करना है जो तिर्भूज के चारों तरफ बच रही है ठीक है समझ रहो यह तिर्भूज के तीनों तरफ जो वोल देता हूँ आप सुन लिजिए ध्यान से आगे बढ़ते हैं फिर इंगिलिस में सुन लिजिए कुश्चन को बहुत जल्दी से कह रहा है इन आ सर्कूलर टेबल कवर आफ रेडियस 32 सेंटीमीटर अडिजाइन इज फॉर्म्ड लीबिंग एन इक्वैल्टरल ट्रेंगल A.V.C. in the middle as shown in figure. find the area of design. फिर से सुन लिजिए in a circular table cover आफ रेडियस 32 सेंटीमीटर यानि एक सर्कूलर टेबल पर जिसकी कवर क्या है उसकी आगे क्या कहता है एक संभाहु त्रिबूज को छोड़ करके डिजाइन बनाई गई है जिसका त्रिबूज का नाम है एबीसी ठीक है और ट्रेंगल एबीसी इन दा मिडल एच सोन इन फिगर जैसे की दिखाया गया है चलिह हम इजरी इसका आधिजाइन का एरिया करते हैं हम क्या करेंगे इसने हम जो तिरबूज दीया गया बीच में इसका एरिया से किसमें से ब्रित वाले एरिया से ठीक है तो आप लिखेंगे एरिया आप सेड़ेड रीजन हां या फिर हिंदी में लिख लिजिए चायंकित भाग का चेतरफल बड़ाबर देखिए मैं आपको हिंदी इंगलिस दोनों लेंगोज में बता रहा हूं ठीक है हिंदी वाल लिखे आप Quadrata triangle ठीक है इतने हो गया अब area circle क्या होता बाबू area circle यह होता पाइर का स्कोर यानी बिरित का छेतरपल क्या होता है पाइर स्कॉरर मारकर में अब सही कहता में थोड़ा सा यह बुलू आज दिखता है बले कॉलर आएंगे आज ठीक है बाइनव multigerator जो ट्रेंगल होता है संभाहती ऊसका फार्मूला क्या होता जानते हो यह फार्मूला होता 3apon 4 और Peter , यह होता है और ас-όςक्ण онл México- videoktosatis स्क्राइब करो भाई से मिटाव जल्दी से इसको पटापट कहां गया वह मिटाने माला एक मिनट देखो यह तो हो गया ठीक है आपका पाई आरी स्क्वाइर और माइनस रूट थ्रीपान फोर आरी स्क्राइब ठीक है लेकिन इसमें प्रॉब्लम है वह क्या है आप अकर डिया था सरकल का रेडियस दिया है इसमें मैंने जो आर लिखा यह गड़ बढ़ा साओं यहां पर आर नहीं यहांप आप साइड लिखोगे ठीक है किर बूजाएं कोई संभावच त्रेम्ट गाइंटरल ट्रेंगल है तो उसकी साइड का स्कार होता यह है ठीक है क्या होता यह मुसीबत है साइड हम फाइंड करेंगे पहले इसमें से ठीक है इधर साइड में निकाल लेंगे साइड फिला के हमान रखेंगे आए ये ये बहुत बड़ा काम है इसको समझ लेते हैं साथियों बृत का जो रेडिया से 32 दिया है दिया ना 32 इसको हमने लिख दिया अगर ये 32 है तो ये भी 32 होगा सिंपल सा है इधर भी 32 होगा क्योंकि अगर कोई सरकल है तो उसके रेडियस चारो तरफ बराबर होती है अगर एक चीज समझो ये संभाहुत रभूज है तो इसके प्रते कौन साथ हंस के होंगे क्योंकि जो एक्वालेटरल ट्रेंगल होता उसके एंगल 60-60 के होते चारो तरफ बोलो 60-60 के होंगे ना अगर इसमें हम एक मेडियन ड्रा कर दें जिसे मादिका बोलते हैं संभाहुत रभूज में तो ये चीज आपको पता होगा बहुत अच्छे से अगर किसी संभाँत रभूज में ऐसे हम मेडिय रभूज करते हैं ऐसे तो यह एक ही बिंदू पर तीनों जाके इंट्रसेक्ट करती हैं दूसरी बात यह जो एंगल होता इनको हाफ हाफ डिवाइड करती हैं आधा आधा भाग में बारती हैं बराबर बराबर यह आप जानते हो न तिर भुच पढ़े हो जानते हो तो अगर यह एंगल बाबू पू तीस थीस के बन रहे हैं ही ज prints को नीचे वाला यह कूर बारती हिब दिसका बनेस दूद का डिभाई होजयँका को जाएक हो अगर हम इसको यहां फे самой का किछी मांदध disgूआ लिए चलो सिधा दी छो समझ ना यहां पर मैंने क्या किया डी लिख दिया बीच में यहां थोड़ा कम दिख रहाऊगा समझ ना मैं कहां पर लिख रहाऊं यह यहां पर मैं डी लिख रहाऊं टी ठीक है तो बेटा जो यह बीडी है अगर हमें यह मिल जाए तो हम पूरा-पूरा बीसी निकाल सकते है क्योंकि जो BD होगी उसी की double BC होगी होगी न तो हम निकाल सकते हैं कैसे देखो हमें यहां पर एक एंगल दिया इसे मैं फिर से लिख देता हूं यह 30 दिया है दिया है चुकि टोटाव साइड था तो हमें काम कर सकते हैं यहां पर देखो अगर यह बेस है यह क्या है आपका हा लंब बटेकर्ड होता है ना लं मतलब हाइपोटेनियस नाइश Cooking गड़ बड हो रहा है का स्टवन वटेकर्ण का ओता होता अन्य है यह बादल हो रहा हुँ है यह क्या होता आधार से कृतेल पिर लेंगे आराम से side में और लाक्य माण रख देंगे काम हो जायगा और देखो थीटा कमान कितना दिया थीटा कमान 30 दिया है ति यह हो जाएगा आपका कास 30, इक्वल, बेस, बेस हमें पता नहीं है, बीडी, तो चलो हम बीडी लिख देते हैं, हाइपोटेनियस हमें 32 दिया है, कास 30 का मार रूट 3 बटा 2 होता है, इक्वल आपका बीडी, ठीक है, अपान 32, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है, नहीं, no problem, चलो, इनको निकाल ल 32, अपान ये 2 हो जाएगा, क्यों? क्योंकि इधर साइड 2 का गुड़ा पहले इससे करोगे, तो बीडी में हो जाएगा, कछा 10 में पहुंचे यार इतना तो पता ही होगा, दो बीडी हो जाएगा, ये 32 गुड़े रूट 3 हो जाएगा, बीडी निकाल लोग उतर जाएगा, ये बताओ, पूरा-पूरा बी-सी कितना हो जाएगा, पूरा-पूरा बी-सी इसका डबल हो जाएगा ना, यानि अब तुम कह सकते हो, अगर यहाँ इसे हम छोटा फद दिखाने के लिए ही लिखते, अगर हम इसे पूरा-पूरा लिखेंगे तो ये 32 रूट 3, डबल हो ज लब radius 32 दिया था माइनस यह रूट 3 अपां टू इंटू साइड साइड 16 रूट 3 मिला थिक़ें गलत है 16 रूट 3 ना थ्या थार्टी तूरू पर तीन दो बार है याद रहे बगल में जगा नहीं इसलिए मुझा इसको गूडा करके लिख लिया फिर से ठीक है अब इनको क्या करोगे सरल करोगे देखो बाबु इनको सरल करोगे इधर जगा छूट रही न ठीक है यह किसी से भी कहीं कुछ कटेगा नहीं सबको गुड़ा करोगे यह 32 का 32 में एक हजार चौबिस आएगा एक हजार चौबिस का 22 में गुड़ा करोगे जब तो 22528 आएगा गुड़ा करके देख लो 22528 बटे साथ भाई यह गुड़ा करना है कर लो ना 22 गुड़ा 32 गुड़ा 32 कैसे भी कर लो मल्टीपल तो तुमको करना आता ही है माइनस यह यहां कट जाएगा दो से तो यह 16 आएगा और समझना तो लाएगा न यह रूट 3 का जब कहीं रूट 3 में गुड़ा होता है कोई भी नंबर अगर दो बार रूट रूट में मल्टीपल होती बावू तो यह आपका रूट 3 इंटू रूट 3 बराबर 3 आजाएगा क्योंकि यह अंडरूट 9 आएगा नौकर मुल 3 आएगा ठीक है तो यह तीन आजाएगा तीन का 16 में गुड़ा करोगे और तालीस आएगा तालीस का 32 में गुड़ा कर लेना ठीक है तो कितना आएगा 768 संथिंग आएगा और रूट 3 एक बचा रह जाएगा यह आप क्या लिखोगे 768 और अंडरूट 3 इसके नीचे चाहे तो एक शिपा सकते हो यह फिर कोई मतलब नहीं यह लगभग इतना ही आएगा आप ऐसे इसको आंसर भी लिख सकते हो ठीक है समझ में आए ना इसके नीचे बन लिखो या न लिखो कोई मतलब नहीं है आप इसको ऐसे आंसर लिख सकते हो सेंटिमीटर का स्कायर यह कुश्चन थोड़ा सा कल्कुलेशन जादा मांगते हैं समझ रहा हो ना थोड़ा लंबा हो सकते हैं कोई भी डाउट है इसमें तो कम जैहिन कलास को लाइक करके जाना